हेलो एवरीवन, मैं हूं पंकज और स्वागत है आप सभी का easy tech with pankaj के एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, आपने फ्लिपकार्ट से कोई प्रोडक्ट परचेस करा है और उसका पेमेंट ऑप्शन दोस्तों आपने देखिए cash on delivery कर रखा है, लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हैं देखिए इसका जो हम पेमेंट है वो ऑनलाइन कर ले, देखिए cash on delivery आपने चूज़ तो कर लिया, लेकिन उसके बाद भी आप इसको ऑनलाइन देखिए इसका पेमेंट कर सकते हैं। तो किस तरीके से कर रहा है दोस्तों आज की वीडियो में यही जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए दोस्तों हमको देखिए यहाँ पर थ्री लाइन आपको दिख रही है, इस पर क्लिक करना पड़ेगा और माई ऑर्डर पर आप क्लिक करिए। My order पर जैसे आप क्लिक करेंगे, जितने भी आपने दोस्तों ऑर्डर होंगे, आपके प्रोडक्ट होंगे, वो उसकी लिस्ट यहाँ पर ओपन हो जाएगी। तो ये देख सकते देख सकते हैं आप, यहाँ पर इसकी लिस्ट जो है ओपन हो चुकी है। तो ये प्रोडक्ट दोस्तों हमने मंगा रखे हैं। तो चलिए जैसे कि हम देखते हैं, इसमें जो फर्स्ट ऑर्डर था हमारा, हमने ये देखिए बैक कवर मंगा हुआ है मोबाइल का। तो दोस्तों ये देखिए हमने इसकी डिलीवरी जो ऑप्शन था ना, cash on delivery चूज़ कर रखा था, लेकिन किसी वजह से हम चाहते हैं कि इसको हम ऑनलाइन ही पे कर ले। तो कैसे करना है, तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, देखिए pay now and ask the delivery agent to drop the item at door step और पे रुपीज़ वन सेवेंटी एट। मतलब यहाँ पर जो ऑप्शन है ना, इससे आप क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन पेमेंट इसका कर सकते हैं। तो चलिए इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। जैसे इसमें हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पेमेंट के ऑप्शन हमारे सामने ओपन हो जाएंगे। तो सबसे पहले आप देखिए जो हमारे कार्ड यहाँ पर ऐड हैं वो शो हो रहे हैं, साथ ही इसके अदर्स जो ऑप्शन है वो हो रहे हैं UPI, wallets, credit, debit card, ATM card, net banking और cash on delivery तो हम करना ही नहीं चाह रहे हैं। तो इसमें दोस्तों अगर आप देखिए हमारा जैसे कार्ड पहले से यहाँ पर ऐड है, तो दोस्तों नया कार्ड ऐड करने के लिए इस पर आप क्लिक कर लीजिए और कंटिन्यू पे आप चले जाइए। तो कंटिन्यू पे जैसे आप क्लिक करते हैं, आपको अपने कार्ड की डिटेल यहाँ पर कुछ देनी होती है। तो कार्ड नंबर आप दे दीजिए, देखिए कार्ड पे रहता है जो एटीएम पे, वैलिडिटी रहती है आपके कार्ड पे आपको मिल जाएगी और सीवीवी आपके कार्ड के पीछे रहता है। तो ये सब आप फिल कर यहाँ पे करिए। पे पे आप क्लिक करेंगे, आपके पास ओटीपी एक आएगा आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे जो बैंक से लिंक होगा आपके। उसके बाद आप वहाँ पर फिल करिए और सबमिट जैसे आप उसको करते हैं आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। तो हमारा कार्ड दोस्तों यहाँ पे पहले से ऐड है। तो देखिए चलिए देखते हैं किस तरीके से हम पेमेंट उस पर करते हैं। तो बैक इस पर चले जाइए आप। बैक जाने के बाद दोस्तों देखिए हमारा जो कार्ड है ये वाला है। तो यहाँ पर सीवीवी कोड हम डाल लेते हैं। तो दोस्तों अगर आपने पहले से ऐड कर रहे थे तो आपका काम और भी ज़्यादा आसान हो जाता है। आपको केवल सीवीवी कोड यहाँ पे डालना होता है, पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं देनी होती है। सीवीवी कोड आप यहाँ पे डालेंगे बस। तो चलिए सीवीवी कोड हम फटाफट यहाँ पर डाल लेते हैं। सीवीवी कोड दोस्तों हमने यहाँ पर डाल लिया है। अब कंटिन्यू पे हम क्लिक करते हैं तो थोड़ी सी प्रोसेसिंग लेगा। अब देखिए हमारी प्रोसेसिंग यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है। अगर आप पहली बार दोस्तों ऑनलाइन पेमेंट करना सीख रहे हैं तो देखिए मैं आसानी से आपको बता देता हूँ। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर क्या होगा, आपका जो रजिस्टर मोबाइल नंबर होगा यहाँ पर आपको शो होने लग जाएगा, जो आपके अकाउंट से लिंक होगा, जिसका आपका ये एटीएम है। यहाँ पर आपको ओटीपी आएगा, तो ओटीपी के लिए वो आपका देखिए यहाँ पर मोबाइल नंबर मांग रहा है, तो इस पर आप सबमिट कर लीजिए। तो मोबाइल नंबर पे हम ओटीपी हमको चाहिए, तो इस पर हम क्लिक करते हैं सबमिट पे।
अब दोस्तों आपके पास ओटीपी आने वाला होगा। देखिए आपके पास ओटीपी आएगा, ये देखिए हमारे पास यहाँ पर ओटीपी आ चुका है। तो चलिए ओटीपी को हम यहाँ पर देखिए, एक तो ये एंटर ओटीपी मैनुअली, तो हम मैनुअली यहाँ पर ओटीपी को डालेंगे। तो ओटीपी देख लेते हैं हमारे पास क्या है और इसको हम एंटर यहाँ पर कर लेते हैं। तो दोस्तों ओटीपी हमारे पास जो आया था हमने यहाँ पर फिल कर लिया है। दोस्तों जब भी आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो ओटीपी जो आपके पास आता है उसको दोस्तों आप किसी के साथ शेयर मत करिए। साथ ही दोस्तों आपके कार्ड का जो सीवीवी नंबर होता है वो भी आप किसी के साथ शेयर मत करिए, नहीं तो आप फ्रॉड के शिकार हो सकते हैं। तो हमने दोस्तों देखिए जैसे मैंने आपको बताया ओटीपी जो हमारे पास आया है यहाँ पर फिल कर लिया है। अब हमको दोस्तों सबमिट पे क्लिक करना होगा। तो चलिए सबमिट पे हम क्लिक कर लेते हैं। सबमिट पे क्लिक करते हैं दोस्तों थोड़ी सी प्रोसेसिंग और होगी और आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा जो है पेमेंट सक्सेसफुली यहाँ पर हो चुका है। आपके पास दोस्तों एक एसएमएस और आएगा। और सबसे मेन बात दोस्तों ये जो देखिए ओटीपी फॉर डिलीवरी, ये आपको देखिए डिलीवरी जो करने आएगा आपके पास, देखिए हमारे पेमेंट का आ चुका है, बैंक का हमारा एसएमएस। यहाँ पर दोस्तों देखिए जो ओटीपी आएगा, ओटीपी आपके पास ही दिखाई दे रहा है nine six six two two zero, ये होगा जब आपके पास डिलीवरी मैन आता है जो ई कार्ड का होता है उसको आपको ये बताना पड़ता है। तो इसका आप स्क्रीनशॉट यहाँ पर ले लीजिए। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आप इसको देखिए दिखा सकते हैं और आपका देखिए ऑनलाइन जो आपने ऑर्डर करा है ये देखिए आसानी से आपके पास आ जाएगा। तो दोस्तों आपको अब पता चल गया होगा कि किस तरीके से आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं अगर आपने पहले से cash on delivery चूज़ करा हुआ है। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर आपको मिलते हैं यूट्यूब रिलेटेड और टेक्नोलॉजी रिलेटेड नए नए वीडियो हर रोज़। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में बहुत ही जल्द easy tech with pankaj में।